गाइस हम लोग बात करेंगे Hynniewtrep National Liberation Council के बारे में। हनी ट्रैप कोई मत बोलना, हनी ट्रैप अलग है, <laughs> नहीं तो बोलोगे सर ये हनी ट्रैप, हनी ट्रैप तो कुछ और है, वो वाला हनी ट्रैप नहीं है। ये ऐसे हम लोग एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जो है वो बात कर रहे हैं, राइट, जिसने अभी हाल ही में एक कम तीव्रता वाले, एक लो इंटेंसिटी वाले आई ई डी विस्फोट की जिम्मेदारी ली है। एक विस्फोट किया है इनने, और एक प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन है ये Hynniewtrep National Liberation Council. Honey trap नहीं, हाइनी ट्रैप। मैं स्पेलिंग बोलूं तो स्पेलिंग बोल देता हूं, H Y N N I E W T R E P, Hynniewtrep, right. तो ये हनी ट्रैप नहीं है, right, honey trap is different thing. तो ये Hynniewtrep National Liberation Council है, ठीक है। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखना कि ये एक ऐसा पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है जिसने अभी रिसेंटली हाल ही में एक लो इंटेंसिटी के आई ई डी ब्लास्ट की जिम्मेदारी ली। अपन को मेन फोकस करना है इस ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, क्योंकि इस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा। इसका शॉर्ट फॉर्म है H N L C. H N L C इसने डिमांड करी है और हमेशा से ये डिमांड करता है कि एक सोवरेन खासी होमलैंड होना चाहिए मेघालय में, कि मेघालय में खासी कम्युनिटी के लिए एक अलग जगह होनी चाहिए, राइट। और ये एक ब्रेक वे फैक्शन है, मतलब कि पहले एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था और अभी भी है, Hynniewtrep Achik Liberation Council H A L C. तो एच ए एल सी से अलग होकर ये एच एन एल सी जो है वो बना है, राइट। और ये ये पहला एच ए एल सी जो था वो पहला मिलिटेंट ट्राइबल आउटफिट था मेघालय के अंदर, जो कि मिड नाइनटीन एटीज़ के समय पर बना था। और उससे अलग जो है वो हो गया एच एन एल सी। और एच एन एल सी का मेन फोकस जो है वो खासी कम्युनिटी के लिए जो है वो एक अलग स्पेस जो है वो प्रोवाइड कराना, एक अलग आ, उनके लिए जो है वो एक अलग जगह, एक मतलब कुल मिलाकर ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आप अलग करके हमें एक अलग ऑटोनॉमस रीजन जो है वो घोषित कर दो। तो ये उनका मेनली डिमांड रहती है। और हाइनी ट्रैप की अगर हम बात करें गाइस, तो इसका मतलब है खासी और जयंता कम्युनिटीज, और अचिक, अचिक जो है ये गारो कम्युनिटी से बिलोंग करती है। तो हाइनी ट्रैप जो है वो खासी और जयंता कम्युनिटी, मतलब इसका मतलब है जयंता और खासी समुदाय, और अचिक का मतलब है गारो समुदाय, राइट। और एच एन एल सी जो है वो रिप्रेजेंटेटिव है किसकी, खासी आइडेंटिटी और प्राइड की, खासी के खासी लोगों के पहचान और उनके गौरव के प्रतिनिधि के रूप में एच एन एल सी को जो है वो देखा जाता है, राइट। तो, तो ये छोटी सी चीज थी इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और गाइज इस ग्रुप ने जो है वो अभी एक अटैक जो है वो किया था शिलोंग के अंदर। शिलोंग के अंदर आई ई डी ब्लास्ट जो है वो हुआ था, राइट। और बताया जा रहा है कि ये ब्लास्ट करने के पीछे जो है ये ग्रुप एच एन एल सी जो है वो था कि इसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है इस पर्टिकुलर ब्लास्ट की। हालांकि आपको कुछ और मतलब ब्लास्ट से रिलेटेड चीजें ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं, आपसे पूछेंगे तो ज्यादा से ज्यादा यही पूछेंगे कि ये ग्रुप जो है वो कहाँ का है, तो थोड़ा मेघालय ध्यान में रखना।